नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा कि आप Spice Money का Retailer ID घर बैटकर किस तरीके से बना सकते हैं और मैं भी आपकी पूरी मदद करूँगा अगर आप किसी जगे अटकते हैं तो आप सिफ मेरा ये वीडियो देखिए, एक-एक स्टैप फॉलो करिए, मैंने एक-एक डेमो बताया हुआ है एक-एक स्टैप का आपको कहीं भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी इसपाइस मनी की आईडिया आपको बिलकुल फ्री में मिलती है, आपको एक रुपे का भी किसी को कोई चार्ज नहीं देना आपको अपनी दुकान चालू कर सकते हैं, लोगों के बिड्डॉल, कैश डिपॉजिट करवाना शुरू कर सकते हैं, ट्रांसफर करवाना शुरू कर सकते हैं अब जो सबसे इंपोर्टेंट बात में डेमो देने के पहले, आप ये कुछ डॉक्यमेंट्स हैं जिनको अपने मॉबाइल में बिलकुल सेफ करके रखिएगा पासपोर्ट साइज फोटो लेटेस्ट हो तो अच्छा है नहीं तो आपको सेल्पी ले सकते हैं पैन कार्ट की कॉपी आपके पास उना चाहिए, आधार कार्ट की दोनो साइट की कॉपी अलग लग होनी चाहिए आपके पास front side और back side एक video KYC होने चाहिए video KYC में आपको क्या बोलना है मैंने उपर आई बटन पर एक video दिया हुआ है आप उस video को देखके अपना खुद का एक video KYC मोबाईल में store करके रखे है checkbook या passbook की copy आप mobile में store करके रखे और जो आपकी दुकान है उसकी एक selfie आप अपने mobile में store करके रखे है सबसे important है video KYC में ज़्यादा तर लोग अटकते है चुकि मैंने उपर video दिया हुआ है आप उसको ही बिल्कुल copy कर सकते है इस चीज़ों का ध्यान रखे है कि आपने mobile number mention किया हो नाम mention किया हो और आप जिस जगे हो वह mention किया हो और सबसे ज़्यादा जरूरी कि आपने उसमें ये भी बोद रखा हूँ कि मैं spice money से जोड़ना चाहता हूँ बिना किसी दवाब से मैं कुछ अपनी मरजी से जोड़ना चाहता हूँ जब आप spice money का ये process शुरू करेंगे तो उसमें एक distributor ID आपसे पूछा जाएगा बहाँ पर आपको 7179 जो कि रितुगरक के नाम से मेरी wife के नाम से वो आपको डालना है क्योंकि अगर आपने ये ID नहीं डाली और आप किसी जगे अटक गए तो मैं आपकी कोई मदद नहीं कर पाऊँगा लेकिन अगर आपने ये ID डाली और आप नहीं अटक जाते हैं तो मैं आपकी पूरी मदद करूँगा और भविश्य में जो भी Spice Money की नईरी services चालू रहेंगी मैं उन सबसे भी आपको अवगत करात रहूँगा यानि कि एक तरीके से मैं आपको पूरी तरह आपको गाइड करके आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आपको पैसे कमाने हैं अब मैं आपको विडियो बताताहूँ कि किस तरीके से आपको Spice Money का registration करना है Friends, आपको सबसे पहले Spice Money को install कर लेना है अपने Mobile पर आप Google Play पर सर्च कर सकते हैं Apple App Store पर भी आप सर्च कर सकते हैं Spice Money अधीकारी एप है तब आप ये एप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन खुलेगी आप इसको जो भी Permission ये इसे एप मांगती है वो सारी Permissions आप इसको दे दे तब ही आपका process complete हो पाएगा पहले आप language select कर लें कि आपको कौन सी language चीए Hindi English या कोई reasonable language आप चूज कर सकते हैं उसके बाद आप आगे पढ़ जाए Welcome आएगा, Earn Money, ATM, Get Started करें फिर उसके बाद system आप से permission मांग रहा है आप continue करें और हर permission के लिए allow करें फिर आप join spice money now पर click करें आपको red color में एक option दिखाई देगा बीच में join spice money now जब आप उस पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका mobile number एंटर करना है आप mobile number यहाँ पर एंटर करेंगे और get started पर करेंगे get start पर करने के पाद एक OTP आपके mobile पर आएगा जब आपके mobile पर OTP आजाएगा system automatically detect कर लेगा आपका OTP फिर उसके बाद next stage आएगी आप इसके अंदर आगे system करेगा कि आपका OTP successful detect हो चुगा है आप proceed की बटन पर click कर सकते हैं proceed की बटन पर click करने के बाद जैसा मैंने कहा था distributor ID आपको उपर डालना है submit करना है पर रित्यूगरण का नाम आजाएगा वो okay कर देना है अब आपको जो process शुरू करना है शुरू में आपको आपकी basic details डाल दी है basic details में आपका नाम हो गया email ID हो गया pin code हो गया और email address हो गया अब इसके बाद क्या होगे आपको आपका जो address रूव है वो upload करना है generally button ID card driving license यह सब ले लेता है system लेकिन आप सिर्फ आदार कार्ट से करें तो मैं आपको recommend करूँ हूँ आप आदार कार्ट की दोनों side की copy अपने पास जो रखी हुई है front side और back side यह दोनों आपको upload करनी है यह सब upload आप यहाँ पर option आएगा front side है इसमें upload करें और back side और आपको आदार कार्ट का नमबर उपर डालना है अब इसके बाद आपको pen card की details डालनी है आपके ने जो pen card की copy store करके रखी हुई है वो आपको upload करनी है pen card नमबर उपर डालना है इसके बाद पर आपको basic details डालनी है जैसे rate of birth, gender यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर डालनी है अब उसके बाद आपको bank account चूज करना है जिस भी bank में आपका खाता है वो bank आपको चूज कर लेना है उसकी details डाल देनी है अब इसमें आप bank की passbook upload कर सकते है shop की अपने साथ वो आपको यहाँ पर upload कर देनी है selfie और एक जो आप small video जो मैंने कहाता है आप खुद record भी कर सकते हैं इसको upload भी कर सकते हैं और अगर यह आप record करना चाहते हैं तो जो मैंने वीडियो में बोला है आपको वही बोलना है वो save करके आप आगे बढ़ जाएंगे तो system कहेंगा कि आप आपका पूरा process complete हो चुका है अब यह back end पर उसको verify करेंगे verify करने के बाद आप इस पर check status देख सकते हैं generally 2 या 3 गंटे लगते हैं चार गंटे के अंदर आपका काम हो जाता है उसके बाद आपने जो mobile number दिया होता है उस पर आपके ID password आते हैं वो आपको यहाँ पर enter करने है enter करने के बाद आपकी यह पहली window खुल जाते हैं इसके बाद आप जैसे जैसे काम करते जाते हैं जैसे IRCTC का काम करना चाते हैं तो उसको activation करा सकते हैं और आपको कोई भी दिक्कत होती है अगर आप मेरे distributor ID के अंदर जोड़े हुए तो मैं आपकी पूरी मदद करूँगा तो friends आप खुद मेरी team के साथ जोड़िए team मुरारीगर का हिस्सा बनी है आज की date में हजारों लोग हैं मेरा वीडियो पसंद आयोगा प्लीज मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp गुरूप पे शेर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेट इंडोमेशन के लिए धन्यवाद friends